साल 1945-46 की बात है। आज़ादी की लड़ाई अपना अंतिम रूप ले रही थी। तब के हैदराबाद राज्य में एक जगह थी वरवट्टी, जो अब कर्नाटक में है। हैदराबाद के निज़ाम के कुछ सैनिक वरवट्टी के एक गांव जाते हैं। घर के बाहर एक बच्चा खेल रहा था। उम्र करीब तीन बरस रही होगी। पिता काम पर गए थे। घर में माँ और बहन थे। निज़ाम के सैनिकों ने माँ और बहन दोनों को जिंदा जलाकर मार डाला। बच्चा सब देखता रहा। वो दर्दनाक दृश्य जीवन भर के लिए उसकी आंखों में कैद हो गया था। वो बच्चा आगे चलकर राजनीति में आता है। कर्नाटक के बड़े नेताओं में अपनी जगह बनाता है। पार्टी आलाकमान के सबसे वफादारों में गिना जाने लगता है और 19 अक्टूबर 2022 की दोपहर को यही नेता देश की सबसे पुरानी पार्टी के अध्यक्ष पद का चुनाव जीत जाता है। नाम है mallikarjun kharge. पहले लोकसभा और अब राज्यसभा में सरकार के खिलाफ अक्सर मोर्चा खोलने वाले mallikarjun kharge को निजी तौर पर जानने वाले बताते हैं कि वो बेहद शांत स्वभाव के हैं। गरीबी में बचपन बीता। मां की मौत के बाद खड़गे अपने पिता के साथ गुलबर्ग शहर चले गए। पिता एक मिल में काम करते थे। गुलबर्ग में ही खड़गे की शुरुआती पढ़ाई हुई और उसके बाद वहीं के सरकारी कॉलेज में उन्होंने दाखिला ले लिया। पढ़ाई के साथ साथ राजनीति की शुरुआती शिक्षा भी उन्हें इसी कॉलेज से मिली। खड़गे ने जीवन में पहली बार चुनाव कॉलेज में ही लड़ा था। तब उन्हें छात्र संघ का महासचिव चुना गया था। कॉलेज की राजनीति के दौरान खड़गे मजदूरों के अधिकारों की लड़ाई में हिस्सा लेने लगे थे। खड़गे जब तक पूरी तरह से राजनीति में उतरे तब तक वो संयुक्त मजदूर संघ के प्रभावशाली नेता के तौर पर अपनी पहचान बना चुके थे। साल उन्नीस सौ उनहत्तर कांग्रेस में ओल्ड गार्ड्स और इंदिरा गांधी के बीच संघर्ष चल रहा था और इसी साल खड़गे ने कांग्रेस का दामन थाम लिया। उस समय खड़गे की उम्र महज 27 साल थी। उन्हें सपोर्ट मिला कर्नाटक के तब के बड़े नेता देवराज उर्स का। देवराज ने खड़गे को पहली बार विधानसभा का टिकट दिलवाया। 1972 में खड़गे राज्य की गुरमितकल सीट से पहली बार विधायक चुने गए। खड़गे के लिए ये महज शुरुआत थी। 1972 के बाद खड़गे लगातार 9 बार इसी सीट से विधायक चुनकर आते गए। पहली बार विधायक बनने पर ही खड़गे को तब के CM देवराज उर्स ने मंत्री बना दिया। 1976 में खड़गे पहली बार प्राथमिक शिक्षा विभाग में राज्य मंत्री बनाए गए। इसके बाद खड़गे लगातार कर्नाटक सरकार के अलग-अलग विभागों का जिम्मा संभालते रहे। खड़गे के बारे में एक बात कांग्रेसी और उनके विपक्षी भी कहते हैं कि सियासत की काजल की कोठरी में 5 दशक से ज़्यादा रहने के बावजूद उन पर कभी कोई दाग नहीं लगा। साल 1980 में देवराज के बाद गुंडू राव राज्य के मुख्यमंत्री बने। खड़गे को कैबिनेट मंत्री बनाया गया। खड़गे उस समय भूमि सुधार के लिए एक बिल लेकर आए। कहा जाता है कि इस बिल के बाद किसानों को उनके अधिकार मिल सके। ये पहला मौका था जब स्पॉटलाइट खड़गे पर थी। कर्नाटक में खड़गे 1990 में बंगारप्पा सरकार और उन्नीस में वीरप्पा मोइली सरकार में भी कैबिनेट मंत्री बने। इसके बाद उन्नीस सौ चौरानवे में खड़गे की भूमिका बदली। कर्नाटक में सरकार बनी जनता दल सेकुलर की, मुख्यमंत्री बने एच डी देवेगौड़ा, खड़गे तब विपक्ष के नेता बने। उन्नीस सौ निन्यानवे में कर्नाटक में कांग्रेस की वापसी हुई। पिछली विधानसभा में खड़गे विपक्ष के नेता थे, कद बढ़ चुका था। इस बार खड़गे का नाम भी मुख्यमंत्री की रेस में माना जा रहा था, लेकिन आलाकमान ने एस एम कृष्णा को सरकार का जिम्मा सौंप दिया। वही एस एम कृष्णा जिन्हें मनमोहन सरकार में कांग्रेस ने विदेश मंत्री बनाया था। एस एम कृष्णा की सरकार में गृह विभाग खड़गे को मिला। खड़गे के शासनकाल में ही कुख्यात वीरप्पन ने कन्नड़ सिनेमा के जाने माने एक्टर और गायक राजकुमार का अपहरण किया था। कांग्रेस समर्थक इस मामले को हैंडल करने के लिए खड़गे की तारीफ भी करते हैं। अगले विधानसभा चुनाव हुए साल 2004 में कर्नाटक में एक बार फिर कांग्रेस की वापसी हुई। कांग्रेस और जेडीएस ने मिलकर सरकार बनाई। इस बार ये लगभग तय माना जा रहा था कि mallikarjun kharge के सिर ही मुख्यमंत्री का ताज सजेगा, लेकिन ऐन वक्त पर बाजी पलट गई। निजी तौर पर खड़गे के दोस्त और सियासी प्रतिद्वंदी धर्म सिंह को आलाकमान ने मुख्यमंत्री बनने का आदेश दे दिया। कहते हैं खड़गे के लिए ये झटका था, लेकिन उन्होंने पार्टी के फैसले के खिलाफ चूं भी नहीं की। इंडिया टुडे के कंसल्टिंग एडिटर राजदीप सरदेसाई कहते हैं, कहा जा रहा था कि धर्म सिंह तो खड़गे से जूनियर हैं, खड़गे अपने जूनियर के नीचे कैसे काम करेंगे। लेकिन खड़गे ने कहा कि क्यों नहीं कर सकता, पार्टी का आदेश है तो धर्म सिंह ही मेरे नेता हैं और मुझे उनके अंडर काम करने में कोई दिक्कत नहीं। खड़गे को यूं ही गांधी परिवार का वफादार नहीं कहा जाता। खड़गे के पांच बच्चे हैं, दो बेटी और तीन बेटे। इसे महज इत्तेफाक तो नहीं कहा जा सकता कि एक बेटी का नाम प्रियदर्शनी, जो कि इंदिरा गांधी का भी नाम था, वो है, और दो बेटों का नाम प्रियंक और राहुल है। खड़गे के परिवार से उनके बेटे प्रियंक कर्नाटक में विधायक हैं। वो सिद्धरामैया सरकार में 2016 में मंत्री भी बनाए गए थे। इसके अलावा उनकी बेटी प्रियदर्शनी डॉक्टर हैं, जबकि दूसरे बेटे राहुल साइंटिस्ट हैं। साल 2005 में खड़गे पर भरोसा जताते हुए कांग्रेस ने उन्हें प्रदेश कांग्रेस कमेटी का चीफ भी बनाया था। साल 2008 में कर्नाटक में कांग्रेस की हार हुई। हालांकि खड़गे चुनाव जीत गए थे, लेकिन गांधी परिवार की गुड बुक्स में शामिल होने का इनाम खड़गे को मिला। 2009 में कांग्रेस ने खड़गे को उनके घर गुलबर्ग से टिकट दे दिया। खड़गे लोकसभा पहुंचे और मनमोहन सिंह ने उन्हें यूपीए टू में लेबर और एम्प्लॉयमेंट मंत्रालय का जिम्मा दे दिया। लेकिन खड़गे के साथ एक बार फिर धोखा हुआ। 2013 में विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की जीत हुई। इस बार किसी को संदेह नहीं था कि खड़गे को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा, लेकिन सिद्धारमैया जनता दल छोड़कर कांग्रेस में आ चुके थे और आला कमान ने एक बार फिर खड़गे के ऊपर सिद्धारमैया को चुना। इस बार भी खड़गे ने कोई सवाल नहीं पूछा, लेकिन जवाब में उन्हें 2013 में देश की रेल चलाने का जिम्मा दे दिया गया था।
2013 के बाद कांग्रेस का ग्राफ गिरा, लेकिन खड़गे का ग्राफ लगातार बढ़ता चला गया। 2014 में कांग्रेस को सिर्फ 44 सीटें मिली, ज़्यादातर कैबिनेट मंत्रियों की जमानत तक जब्त हो गई थी। लेकिन खड़गे इस मोदी लहर में भी जीत कर लोकसभा पहुंचे और कांग्रेस ने उन्हें संसद के निचले सदन में पार्टी का नेता चुना। हालांकि 2019 में खड़गे लोकसभा चुनाव हार गए, ये उनके राजनीतिक करियर की पहली हार थी। लेकिन इस बार भी कांग्रेस आलाकमान की मेहरबानी खड़गे पर बरसी और उन्हें 2020 में राज्यसभा भेजा गया। खड़गे सिर्फ राज्यसभा नहीं गए, बल्कि उन्हें 2021 में सदन में विपक्ष का नेता भी बनाया गया। खड़गे इसी साल 80 साल के हुए हैं। 21 जुलाई को खड़गे अपना जन्मदिन मनाते हैं। इस साल में दिल्ली से लेकर कर्नाटक के गुलबर्ग तक जन्मदिन के जश्न की तैयारी थी, लेकिन खड़गे ने कहा कि इस जन्मदिन का पर कोई जश्न नहीं मनेगा। वजह यह थी कि इसी दिन प्रवर्तन निदेशालय ने कांग्रेस अध्यक्षा sonia gandhi को नेशनल हेराल्ड केस में पूछताछ के लिए बुलाया था। खड़गे ने जन्मदिन नहीं मनाया, अपने नेता के लिए सड़क पर उतरकर प्रदर्शन किया। चुनाव हुए और अब mallikarjun kharge जीत गए हैं और कांग्रेस के नए अध्यक्ष बन चुके हैं। आपके लिए कहानी लिखी थी हमारे साथी सौरभ त्रिवेदी ने। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।